नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में इस वक्त राहुल गांधी की यात्रा पहुंची हुई है और यहां पर 1 मार्च को मध्य प्रदेश में राहुल गांधी की यात्रा की यहां पर एंट्री जो है वो देखी गई थी। इसी बीच आपको बता दें कि कल पटना में राहुल गांधी जनता को संबोधित करते नजर आ रहे थे। सिंधिया के गढ़ में राहुल गांधी ने यहां पर जो है हुंकार भर ली है। इसी बीच आपको बता दें कि राहुल गांधी के साथ जीतू पटवारी भी नजर आ रहे हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी द्वारा निकाली जा रही भारत जोड़ो न्याय यात्रा का सोमवार यानी कि 4 मार्च आज तीसरा दिन है। मध्य प्रदेश में राहुल गांधी केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के गढ़ में यहां दस्तक दे रहे हैं। हेलीकॉप्टर की परमिशन नहीं मिलने की वजह से राहुल गांधी ग्वालियर से खुली जीप में रोड शो कर शिवपुरी पहुंचे। इसी बीच आपको बता दें कि यहां पर अजीत भदौरिया के अनुसार राहुल गांधी विशेष विमान से दिल्ली से ग्वालियर आए थे। मध्य प्रदेश शासन ने ग्वालियर में शिवपुरी तक के लिए हेलीकॉप्टर की परमिशन नहीं दी, इसलिए राहुल गांधी ग्वालियर बाईपास से खुली जीप में सवार होकर रोड शो यहां पर करेंगे। यहां से हेलीकॉप्टर से गुना यहां पहुंचेंगे। बता दें आपको कि यहां पर राहुल गांधी का साथ और समर्थन देने के लिए जो है जीतू पटवारी भी यहां पहुंचे हैं और जीतू पटवारी की पत्नी भी यहां पर राहुल गांधी की इस यात्रा में शामिल हुई है। अटकलें यहां पर यह भी लगाई जा रही है कि सिंधिया के गढ़ में राहुल गांधी तो पहुंच गए हैं, लेकिन दूसरी तरफ यहां पर देखा जा रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान, क्या वो भी राहुल गांधी की इस यात्रा को समर्थन करते नजर आ सकते हैं? क्योंकि कुछ दिन पहले के अगर शिवराज सिंह चौहान के बयानों को देखा जाए तो कहीं ना कहीं लगता है कि शिवराज सिंह चौहान भी अब बगावत करने के बारे में सोच रहे हैं। उनके बेटे कार्तिकेय सिंह चौहान का भी एक बयान सामने आया था जिसमें वो काफी ज्यादा भारतीय जनता पार्टी को लेकर भड़कते नजर आए थे। क्या यहाँ पर इस यात्रा में शिवराज सिंह चौहान के बेटे कार्तिकेय सिंह चौहान राहुल गांधी का समर्थन करते देखे जा सकते हैं? इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।